गुड मॉर्निंग बच्चों, क्लास सेकंड। आप लोगों को एकादशा पाठ का आधा का अर्थ मैं समझा दी थी यहाँ तक। यहाँ तक का अर्थ आप लोगों को मैं समझा चुकी हूँ। क्या है? अत्र गंगायो जमुना जमुनायो नद्यो जलम सुधा सदृश्यम प्रवती, यानी कि गंगा जमुना का जो जल जो है वो अमृत के समान है। वो वो नद गंगा जमुना नदी बहती है जिसका जल क्या है? अमृत के समान है। इसके आगे का मैं आज आप लोगों को वीडियो बना के भेज रही हूँ। तो इसके आगे क्या है? अस्माकम देश सर्वेषाम देशानाम गुरु अस्ति। हमारा देश जो है सब देशों का क्या है? गुरु है। सब देशों में महान है। पूरे दुनिया में सबसे अच्छा क्या है? हमारा देश है। सर्वेषाम यानी सब सारे देशों का गुरु हमारा देश है। गुरुओं का देश है। हमारा देश क्या है? गुरुओं का देश है। देवा अपि अस्य गीतानि गायन्ति। यहाँ पे देव पितर भी जो है क्या है? यहाँ पे आके गीत गाते हैं। देव पितर भी हमारे देश का गीत गाते हैं। भारतस्य Sanskrit भाषा प्राचीनतमा अस्ति। हमारे देश का प्राचीन भाषा क्या है? Sanskrit है। हमारे देश में बहुत सबसे पहले क्या हुआ? Sanskrit भाषा ही आया। Sanskrit भाषा के बाद ही दूसरी भाषा आई है। तो Sanskrit भाषा क्या है? बहुत पुरानी भाषा हमारी है। अस्याम भाषायाम विश्वस्य प्राचीनतमा ग्रंथा चत्वारः वेदा सन्ति। ये जो हमारा जो Sanskrit भाषा है वो पूरे विश्व में प्रसिद्ध है। सभी वेद शास्त्र ग्रंथ जितने जो हैं सारे वेदों में क्या लिखा हुआ है? Sanskrit भाषा ही लिखा हुआ है। सब जगह ये भाषा प्रचलित है पूरे विश्व में। अस्माकं कृते अयम देश स्वर्गात अपि प्रियतरः अस्ति। हमारे देश में देव पितर भी यहाँ का गुणगान करते हैं। हमारे देश का गुणगान स्वर्ग में भी होता है। अयम देश अस्माकं मातृभूमि। हमारे देश का मातृभूमि जो है बहुत ही अच्छा है। हमारे देश हमारे देश का मातृभूमि बहुत ही अच्छा है। हमारी मातृभूमि जो है सो बहुत ही अच्छी है। स्वदेशस्य उन्नति रक्षणम च अस्माकं परम कर्तव्यम अस्ति। हम अपने मातृभूमि, हम अपने देश की रक्षा करेंगे। और ये हमारा पहला कर्तव्य क्या बनता है? हमारे देश की रक्षा करना, उन्नति करना, अपनी मातृभूमि की रक्षा करना और उन्नति करना हमारा पहला कर्तव्य बनता है। तो बच्चों, आप लोग इस वीडियो को देख करके इसका अर्थ समझेंगे और इसके बाद मैं इस लेसन का क्वेश्चन आंसर शॉर्ट टाइप जो फिल इन the blanks ये सब करके आप लोगों को भेजूंगी, तब आप लोग इसका काम करेंगे।
समझ गए? अभी इसका शब्दार्थ आप लोग कॉपी में कर लेंगे इस लेसन का। ये रहा आपका शब्दार्थ। सबके पास तो बुक होगी ही, शब्दार्थ कर लेंगे। और उसके बाद मैं क्वेश्चन आंसर कल आप लोगों को भेजूँगी वीडियो बना के। आज इसका इतना ही अर्थ बताई हूँ, इतने का आप लोग इसको देख के सुनेंगे और इसको ध्यान में रखेंगे। Thank you.